उत्तर प्रदेश में चुनावी तारीखों का ऐलान हो चुका है और चुनाव में करीब एक महीने का वक्त बचा है। इस बीच राजनेताओं का एक दूसरे से मिलना जुलना लगा हुआ है और समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन में सुभाषपा के मुखिया ओम प्रकाश राजभर एक बार फिर बड़ी भूमिका में नजर आ रहे हैं। उनसे भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष दयाशंकर सिंह ने मुलाकात की है और उनकी ये मुलाकात चर्चाओं में है। इस मुलाकात के मायने क्या हैं? कहा जा रहा है कि वो दयाशंकर सिंह ओम प्रकाश राजभर को एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी के साथ लाना चाह रहे हैं, लेकिन सुभाषपा की तरफ से जो प्रतिक्रिया आई है वो चौंकाने वाली है। आज हमारे साथ सुभाषपा के राष्ट्रीय महासचिव अरुण राजभर हैं और उनसे हम बात करेंगे, जो ओम प्रकाश राजभर के बेटे भी हैं। सर, आप लोगों की मुलाकात हुई है, एक महीने में तीसरी मुलाकात है, क्या है मुलाकात के मायने?
देखिए, इस मुलाकात के जो मायने लोग निकाल रहे हैं वो मायने किसी प्रकार का सही नहीं है, वो सब गलत तरीके से लोग मायने निकाल रहे हैं। शिष्टाचारिक मुलाकात, निजीगत जब संबंध होते हैं तो वो हमेशा होते रहते हैं मुलाकात, लेकिन राजनीतिक अगर इसका मायने निकाला जाएगा तो ये कुछ नहीं है, ये हवा की बातें हैं। लेकिन जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में 2017 के इलेक्शन में हमने भारतीय जनता पार्टी को सत्ता के चौखट तक पहुंचाया था, जिस दरवाजे से हम उनको सत्ता तक पहुंचाए उस दरवाजे को हमने बंद कर दिया। अब वो दरवाजा माननीय अखिलेश यादव जी के साथ जुड़ गया। तो पूर्वांचल ही हमेशा से उत्तर प्रदेश की लखनऊ की कुर्सी पर स्थापित करता है और पूर्वांचल की जनता बहुत ठगा सा महसूस कर रही है। जो भारतीय जनता पार्टी ने 2017 में अपने घोषणा पत्र में जो वादा किया था, भारतीय जनता पार्टी का एक भी वादा उस घोषणा पत्र का पूरा नहीं हो पाया। जनता दुखी है, निराश है, हताश है और इस बात से कि माननीय ओमप्रकाश राजभर जी के साथ पूरी तरीके से भाजपा ने छल किया, धोखा दिया, पिछड़ों के साथ धोखा किया, दलितों के साथ धोखा किया, गरीबों के साथ धोखा किया, यहां तक कि बेरोजगार नौजवानों के साथ भी धोखा। 70 लाख नौजवानों को रोजगार देने की बात भाजपा ने किया था, साढ़े चार लाख देकर के छाती पीट रहे हैं। ये तो जुमला साबित हो गया ना। आप जिन वादों को लेकर गए थे कि किसानों का हम आय दोगुना कर देंगे, क्या आय दोगुना किया? आज किसानों के खेत में साढ़, जो लाल साढ़ है, काला साढ़ है, इनको खड़ा करके आप उनका धन दुगुना कर रहे हैं, उनका धान गेहूं चढ़ जा रहा है, उनका जो आलू चढ़ जा रहे हैं, उनका खपस दे रहे हैं, खराब हो जा रहा है, और किसान की आय दुगुना वैसे ही खेत में पहुंचा कर कर रहे हैं। तो उत्तर प्रदेश के नौजवान जो रोजगार के लिए आपको वोट दिए थे 2017 में, आपने उनको लाठी दिया। आपने दवाई, दवाई के लिए जब गरीबों ने दवा के लिए अपने वोट दिया, आपने उनको क्या दिया? न तो ऑक्सीजन नहीं दिया, वेंटिलेटर नहीं दिया। कोरोना काल में आपने देखा पूरे प्रदेश में हाहाकार मची थी। जिस सरकार की जिम्मेदारी होती है गरीबों को न्याय देने की, उस समय दवाई देने की, सुरक्षा देने की, उस समय वेंटिलेटर देने की, उस समय ऑक्सीजन देने की, पीपी किट देने की, तो भारतीय जनता पार्टी क्या दे रही थी? जुमला।
बंगाल में वोट की जुगाड़ में लगी थी, पश्चिम बंगाल में वोट की जुगाड़ में लगी थी, बिहार में वोट की जुगाड़ में लगी थी। तो भारतीय जनता पार्टी के जुमले को और झूठ को उत्तर प्रदेश की जनता समझ गई है और इस बार परिवर्तन करने जा रही है। यह संशय नहीं होना चाहिए कि हम भारतीय जनता पार्टी के साथ जा रहे हैं, ऐसा संशय उत्तर प्रदेश की जनता को कतई नहीं रखना चाहिए। हम जिसके साथ रहते हैं बहुत ईमानदारी से रहते हैं और बहुत वफादारी से रहते हैं। हमने एकदम एजेंडा बना लिया है और हमने कसम खा लिया है कि उत्तर प्रदेश में माननीय अखिलेश यादव जी को 2022 में 10 मार्च को हम शपथ दिलाएँगे कि उत्तर प्रदेश का हमारा मुख्यमंत्री योग क्या माननीय अखिलेश यादव जी होंगे। और
लेकिन दयाशंकर सिंह जी के साथ जो मुलाकात हुई है, क्योंकि वो कई नेताओं को भारतीय जनता पार्टी में शामिल भी करा रहे हैं, प्रदेश उपाध्यक्ष भी हैं, सियासी बाजार गर्म में मुलाकात में क्या बातचीत हुई वो बताइए।
देखिए वो आ, वो भी अपने जुगाड़ में लगे हैं, वो भी चुनाव लड़ना चाहते हैं। हर नेता इस चुनावी समर में, इस लोकतंत्र में अपनी भाग्य आजमाना चाहते हैं, वो भी भाग्य आजमाना चाहते हैं। वो सोच रहे हैं कि वहां हमारा जुगाड़ नहीं सेट हुआ तो इधर भी जुगाड़ सेट हो जाए, तो सब लोग अपना जुगाड़ सेट करने में लगे हैं। लेकिन इस चीज का कोई मायने नहीं निकाला जाएगा कि हम सपा से हम भाजपा की तरफ जा रहे हैं। हम सपा के साथ हैं, आगे रहेंगे, सरकार बने चाहे ना बने, हम भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं जाएँगे। माननीय अखिलेश यादव जी को हम लोग मुख्यमंत्री बनाएँगे और बना करके योगी आदित्यनाथ जी को मठ में पहुंचाने का हम लोगों ने जो संकल्प लिया, क्यों लिया है? क्योंकि इन्होंने पिछड़ों को सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट लागू करने के लिए कहा था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने ये लागू नहीं किया। इन्होंने कहा था कि हम गरीबों को, जो पिछड़े वर्ग के छात्र हैं, उनको वजीफा देंगे, स्कॉलरशिप देंगे, फीस प्रतिपूर्ति, कुछ नहीं दिया। इन्होंने तो सिर्फ और सिर्फ लाठी दिया है, महिलाओं को जुल्म किया है। हमारे सबसे ज्यादा पिछड़े समाज पर इन्होंने इनकाउंटर फर्जी तरीके से किया है। बनारस आजमगढ़ में मुकेश राजभर को कानपुर से उठा करके बिना एक भी मुकदमा नहीं और उसको ला करके फर्जी इनकाउंटर कर दिया। आज भी न्याय उस परिवार को नहीं मिल पाया। कुशीनगर में तीन राजभर को एक ही दिन भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता ने हत्या कर दिया, अभी तक उस परिवार को भारतीय जनता पार्टी ने न्याय नहीं दिया। हाथरस में दलित की बेटी को जो है दो बजे रात को, हिंदू रीति रिवाज में नहीं है कि आप पेट्रोल जलाकर किसी को जो है आग लगा करके मार देंगे, लेकिन उस परिवार को भी दो बजे रात को हिंदू रीति रिवाज के आधार पर उन्होंने उसको जलाने का काम किया। क्या प्रदेश की जनता इस चीज को भूल जाएगी? क्या उस प्रदेश की जनता उस बात को भूल जाएगी जो बंबई से जो पैदल चल करके कोरोना काल में आया, ये गाड़ी की व्यवस्था नहीं करा पाए, ट्रेन की व्यवस्था नहीं करा पाए, लेकिन वोट के लिए हेलीकॉप्टर की व्यवस्था कर लेते हैं, वोट के लिए जो है ये बसों की व्यवस्था कर लेते हैं। प्रधानमंत्री जी कार्यक्रमों में चिट्ठी फरमान जारी होती थी कि डीएम साहब, एसपी साहब, बीडीओ साहब, सीडीओ साहब, एसडीएम साहब, सब लोग जो है लेटर जारी करो कि जनता आवे। रोजगार सेविका को बुलाते थे, आंगनवाड़ियों को बुलाते थे, समूह की महिलाओं को बुलाते थे कि चलो तुम्हारा मानदेय बढ़ा देंगे, चलो तुम्हारा आय बढ़ा देंगे, चलो तुम्हारा काम कर देंगे, और झूठ बोल करके सभा में लाते थे और महिलाएं गाली दे करके वापस जाती थी। हमारे
दयाशंकर जी ने आपसे बातचीत की है, क्या सिर्फ अपने लिए बातचीत की है कि कुछ और लोग भी हैं, उनकी पत्नी जो है कि मंत्री हैं यूपी सरकार में, क्या वो भी आ सकती हैं क्या?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के बहुत से ऐसे बड़े नेता हैं जो हम लोगों के संपर्क में है। अब वो हम लोग साथ आना चाहते हैं क्योंकि हम सरकार बनाने जा रहे हैं। उनको ये डर हो गया है कि कल के डेट में अगर आ, हमारा यहाँ कुछ नहीं होगा तो कम से कम यहाँ हम लोग हाथ जोड़े रहेंगे तो हमारा कल्याण हो जाएगा। तो बहुत सारे लोग, दर्जनों ऐसे मंत्री हैं, दर्जनों ऐसे विधायक हैं जो जल्द आपके बीच में समाजवादी पार्टी, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी गठबंधन के सामने नजर आएंगे।
एक महीने का वक्त बचा है, पहले चरण का मतदान 10 फरवरी को है। टाइम
देखिए, अब हमको बता रहे हैं कि ना, ये 10 दिन के अंदर में भगदड़ मच जाएगी भाजपा में, भगदड़ मच जाएगी, भाजपा के पास लड़ने वाले प्रत्याशी नहीं जाएंगे। जनता यह देख रही है कि किधर सरकार बनने जा रही। जनता एकदम एक तरफा। देखिए ना, माननीय अखिलेश यादव जी गाजीपुर से लखनऊ तक यात्रा, 2 बजे, 3 बजे, 4 बजे कोई सड़क पर इस ठंडे कड़ाके की ठंड में पच्चीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार संख्या में कोई सड़क पर दिख रहा था, लेकिन माननीय अखिलेश यादव जी, माननीय ओमप्रकाश राजभर जी के लिए जनता परिवर्तन के लिए जो मूड बनाई हुई है, महंगाई से निजात पाने के लिए, अपने 300 यूनिट फ्री बिजली पाने के लिए, गरीबों को निःशुल्क बिजली, स्वास्थ्य की सुविधाएं पाने के लिए वो मन बना चुकी है कि उत्तर प्रदेश में अगर कोई इस काम को कर सकता है, जातिवार जनगणना कोई करा सकता है, तो माननीय अखिलेश यादव, ओमप्रकाश राजभर जी करा सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी सिर्फ झूठ बोलते हैं। तो कहे थे 2 करोड़ रोजगार, कहां गया 2 करोड़ रोजगार? ये तो कहे थे कि महंगाई कम करेंगे, कहां गया महंगाई कम? यही बाबा रामदेव कहा करता था कि मोदी की सरकार बन जाएगी, भाजपा की सरकार बन जाएगी, 30 रुपया डीजल और 32 पेट्रोल। बाबा रामदेव कहीं नजर आ रहा है 30 रुपया दिलाते हुए? इस पूरे चुनाव में वो कहीं नजर नहीं आएगा, क्योंकि वो दो सौ, दो हजार करोड़ का चंदन तस्करी में वो खुद बझा हुआ है और भारतीय जनता पार्टी उसको बचाने में लगी है। तो ये भारतीय जनता पार्टी मुद्दों से 2017 से 2022 तक इन्होंने मुद्दों के आधार पर काम नहीं किया। ये नाम बदला है, रंग बदला है, धर्म का नाम चश्मा पहन करके प्रदेश की जनता को मूर्ख बनाया है और धोखा दिया। जनता नाराज है, इस बार परिवर्तन करेगी और 2022 में 10 मार्च को माननीय अखिलेश यादव जी आ रहे हैं, माननीय ओमप्रकाश राजभर जी अपना पीला लाल गमछा उनको पहनाने वाले हैं।
भाजपा में अगर कोई भी टूट होती है तो जाहिर सी बात है कि उसमें ओमप्रकाश राजभर की बड़ी भूमिका होगी। लेकिन अगर ये लोग आएंगे, कई मंत्रियों का आप दावा कर रहे हैं, अगर वो आते हैं तो समायोजन कैसे होगा? सर, आपके भी नेता हैं, छड़ी पर लोग लड़ेंगे कि साइकिल पर ज़्यादा लड़ेंगे?
हर आदमी चुनाव लड़ने के लिए नहीं परेशान है, वो सरकार में भी समायोजन के लिए परेशान है कि हमको सरकार में भी सम्मान मिले। तो हम लोग सम्मान समायोजन कर लेंगे, वो बहुत बड़ा मसला नहीं है, समायोजन तो हो जाएगा। लेकिन हम तो आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी इतिहास में पहली बार मैंने देखा कि माननीय ओमप्रकाश राजभर जी के एक इशारे पर 200 विधायक धरने बैठे थे। एक गुर्जर समाज का विधायक अपनी बात रखने के लिए जब सदन में खड़ा हो रहा था तो भारतीय जनता पार्टी के लोग उनको उसको खामोश कर रहे थे। हमारे नेता माननीय ओमप्रकाश राजभर ने सदन में खड़ा होकर कहा, अगर इस पिछड़े समाज के नेता की आवाज यहां नहीं सुनी जाएगी तो फिर गांव में उसके संवाददाता जो उनको वोट देकर के यहां भेजे हैं उसको न्याय कैसे मिल पाएगा। जब वहां भारतीय जनता पार्टी ने उसको न्याय देने के लिए नहीं खड़ा करने दिया तो हम लोगों ने 200 विधायक, जब 200 विधायक एक इशारे पर धरने पर बैठ सकते हैं तो आप कल्पना कर लीजिए कि वो विधायक अगर मौका मिल जाए हमारे साथ आने का तो वो एक पल भी वहाँ नहीं रहना चाहते हैं, क्योंकि आज उत्तर प्रदेश में एक भी विधायक संतुष्ट नहीं है योगी जी के कार्यकाल से। क्यों? क्योंकि ये एक भी काम विधायक को करने नहीं दिए। यहाँ हिटलर शाही चलती रही, तानाशाही चलती रही, एक भी विधायक अपने विधानसभा में कोई काम नहीं करा पाया और भीख मांगने के कगार पर पहुँच गया विधायक उत्तर प्रदेश का। लेकिन उत्तर प्रदेश के विधायक भी यह महसूस कर रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में चुनाव होगा तो हम लोगों को वोट मिलने वाला नहीं है। यहाँ तो लड़ाई हो रही है, यहाँ तो मुख्यमंत्री की लड़ाई हो रही है। केशव मौर्य कह रहे हैं हम मुख्यमंत्री, दिनेश शर्मा कह रहे हैं हम मुख्यमंत्री, एक एक शर्मा है, राय साहब है, एक मऊ वाले वो कह रहे हैं हम मुख्यमंत्री। उनके नेता बयान दे रहे हैं कि हमारे अगले मुख्यमंत्री है। तो पहले भारतीय जनता पार्टी तय कर ले कि उनका मुख्यमंत्री कौन होगा। उत्तर प्रदेश की जनता ये जान ले कि किसके चेहरे पर चुनाव होगा। हमारा चेहरा तो माननीय अखिलेश यादव। अब हम तो उनके चेहरे पर वोट मांग रहे हैं, हम फ्री बिजली के नाम पर वोट मांग रहे हैं, निःशुल्क शिक्षा के नाम पर वोट मांग रहे हैं, हम जातिवार जनगणना के नाम पर वोट मांग रहे हैं, हम समान समाज के हर वर्गों को एक बराबर अधिकार देने के नाम पर वोट मांग रहे हैं, हम भाईचारा पैदा करने के लिए वोट मांग रहे हैं, नफरत की राजनीति खत्म करने के लिए वोट मांग रहे हैं, झूठ फरेब इनको समाप्त करने की बात कर, भ्रष्टाचार मिटाने की बात कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी मुद्दा विहीन हो गई है, उत्तर प्रदेश के पास कोई मुद्दा नहीं। पांच साल में योगी के चेहरे पर कुछ नहीं किया तो मोदी को ला करके चुनाव लड़ रहे हैं। ये प्रधानमंत्री का चुनाव नहीं हो रहा है उत्तर प्रदेश। देश की जनता, उत्तर प्रदेश की जनता को मैं बताना चाहता हूं आपके माध्यम से, यह उत्तर प्रदेश का चुनाव पांच साल योगी आदित्यनाथ जी ने क्या किया है इस पे चुनाव हुआ। घोषणा पत्र में जो वादा करके आए थे वो पूरा हुआ कि नहीं हुआ, इस पे चुनाव होगा। मोदी जब 2024 की बात आएगी तो उनके बारे में सोचा जाएगा, लेकिन 2022 में योगी आदित्यनाथ ने क्या किया है उस पर चर्चा होगी। जनता उस पर
अनुप्रिया भी बीच में भाजपा से नाराज लग रही थी, उनके बयानों से लग रहा था कि वो काफ़ी नाराज हैं। आप लोगों की कोई बातचीत हुई है क्या?
देखिए, वो आ, उनकी पार्टी है, वो अपनी पार्टी के नेतृत्व, पार्टी फैसला उनका करना है, हम उनकी पार्टी का कोई सर्वे सर्वा तो है नहीं। अब उनको जिधर जाना होगा वो जाएंगे, लेकिन हाँ वो भी दुखी हैं, उनके साथ भी भाजपा ने छल किया है। अभी सत्रह तारीख को भारतीय जनता पार्टी ने निषाद बिंद केवट मल्लाह माझी मझवार को लखनऊ में बुलाया और कहा कि अमित शाह जी आएंगे, आरक्षण की घोषणा करेंगे। आप बताइए, आरक्षण की घोषणा हुई? आरक्षण की घोषणा नहीं हुई, आरक्षण पर चर्चा भी नहीं हुआ। हजारों कुर्सियां निषाद बिंद केवट मल्लाहों ने तोड़ दिया। क्यों? गुस्सा। ये भारतीय जनता पार्टी कहती है लेकिन करती नहीं है, जुमला सुनाती है सिर्फ।
लेकिन निषादों के सबसे बड़े नेता होने का दावा डॉक्टर संजय निषाद करते हैं और आप लोगों के बहुत करीबी हैं, और मैं जब भी देखता हूं तो बहुत आपसी प्रेम दिखता है। लगातार विरोधी बातें होती हैं लेकिन आपसी प्रेम आप लोगों में बहुत है। वो भाजपा से नाराज नहीं है, वो भाजपा के साथ ही है।
देखिए, उनका एक नारा था, आरक्षण नहीं तो वोट नहीं। अब जब आरक्षण नहीं दिला पाए हैं तो कैसे वोट पाएंगे भाई? अब आप आरक्षण नहीं दिला पाए तो अब वोट किस किस आधार पर? ये सारे बिंद केवट मल्ला माझी मझवा तुरहा तुरैया एक तरफा माननीय अखिलेश यादव जी के नाम पर वोट करने जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम जातिवाद जनगणना करा करके जिसकी जितनी संख्या उसकी उतनी भागीदारी करने जा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी यह काम नहीं करने जा रही। ये तो सुप्रीम कोर्ट में जाकर स्टे ले रहे हैं, दाखिल कर रहे हैं कि नहीं जातिवार जनगणना नहीं होनी चाहिए। क्यों नहीं होनी चाहिए? क्योंकि पिछड़ों की आबादी ज्यादा है। जब पिछड़ों की गिनती नहीं होगी तो शिक्षा में कौन समाज को आगे ले जाया जा सकता है? स्वास्थ्य में कितना बजट हमको देना है कैसे तय हो पाएगा? रोजगार कितना देना है हमको कैसे तय हो पाएगा? हम नौकरी कितना देना है कैसे तय हो पाएगा? हम सरकार बनाएंगे 2022 में तीन महीने के अंदर पहली घोष कैबिनेट में फैसला होगा कि जातिवार जनगणना तीन महीने के अंदर करा करके उत्तर प्रदेश में जिसकी जितनी संख्या थाने, तहसील, ब्लॉक मुख्यालय, कमिश्नरी, हर स्थान पर पिछड़े दलित अल्पसंख्यक समान वर्ग जिसकी जितनी बराबरी होगी उसको उतना हिस्सेदारी के तौर पर हम लोग उनको हिस्सा देंगे।
आरक्षण की बात आ रही है और अभी आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति है, वो दावा करती है कि उसके साथ प्रदेश में आठ लाख कर्मचारी हैं और उन्होंने अभी हाल ही में ये एक ऐलान किया है कि जो भी पदोन्नति में आरक्षण की बात करेगा हम उसके साथ जाएंगे। अखिलेश यादव की सरकार में आरक्षण कार्मिकों के साथ क्या हुआ था वो सबको पता है, कई कार्मिक रिवर्ट किए गए थे। आप लोग क्या इस बात को अखिलेश जी के सामने रखेंगे? इस बात पर बातचीत होगी जब आरक्षण की बात होगी?
देखिए, पुरानी बातें छोड़ दीजिए। वर्तमान में हमारा गठबंधन माननीय अखिलेश यादव जी से सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी का है। हम जहां रहते हैं ईमानदारी से मुद्दे की बात करते हैं। हम तो कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी अपने घोषणा पत्र में शिक्षा मित्रों को नौकरी देने की बात किया था, किया था ना? दिया कि नहीं दिया? उत्तर प्रदेश के नौजवान जान रहे हैं कि इन्होंने धोखा दिया। अड़सठ हजार पांच सौ भर्ती नियुक्ति देने की बात किया, आरक्षण लूट लिया। किसका? पिछड़े दलितों का। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आरक्षण पिछड़ों का लूट लिया, दलितों का लूट लिया। सत्ताईस परसेंट पिछड़ों का, बाईस परसेंट शेड्यूल का, शेड्यूल ट्राइब्स का है। लूटा किसने? ये भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने। सत्तानवे हजार जो शिक्षक भर्ती के लिए इन्होंने नियुक्ति की करने की बात किया था, ये धरना दे रहे हैं। इको गार्डन में लगभग ढाई महीने से नौजवान लाठी खा रहा है। क्या ये उत्तर प्रदेश के नौजवान यह बात नहीं देख रहे हैं? मैं दावे के साथ कहता हूं, बैकलॉग की भर्ती उत्तर प्रदेश में दस लाख है। हम सरकार बनाएंगे, जितने भी बैकलॉग में पद खाली हैं हम उसमें पिछड़े दलित अल्पसंख्यक सबकी भागीदारी करेंगे। पदोन्नति जो प्राइवेट में आरक्षण, हम मांग, हम हमारी पार्टी का ये लड़ाई है कि प्राइवेट में भी आरक्षण, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी सपा गठबंधन की सरकार बनेगी तो प्राइवेट में भी आरक्षण लागू करेंगे, चाहे किसी संस्था का हो, हम उसमें आरक्षण देंगे। और प्रमोशन में आरक्षण, ये सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी की मांग है। हम अखिलेश यादव जी के साथ रह करके इस चीज को कराएंगे। दुनिया के नेता पर भरोसा नहीं कर सकते हैं, लेकिन माननीय ओमप्रकाश राजभर जी पर उत्तर प्रदेश के पिछड़े दलित अल्पसंख्यक भरोसा करते हैं कि यही नेता हमको आरक्षण दिला पाएगा, दूसरा कोई नेता नहीं। क्योंकि लोग खाली अवसर की लड़ाई लड़ते हैं, हम अवसर की लड़ाई नहीं लड़ते हैं। हमको आरक्षण भाजपा ने नहीं दिया तो हमने उसकी कुर्सी को लात मार दिया, हमने सत्ता को त्याग दिया। हम एक कुर्सी नहीं छोड़े हैं, हमारे पास दो राज्य मंत्री थे, हमने उसको छोड़ा है। हमारे पास सात निगम के पद थे, हमने उसको छोड़ा है। एक कैबिनेट मंत्री पद था, हमने छोड़ा है। जब हमने इतनी बड़ी कुर्बानी दिया है तो आरक्षण नहीं मिलने की वजह से कुर्बानी दिया है। यही गुस्सा उत्तर प्रदेश के पिछड़ों में है कि जब माननीय ओमप्रकाश राजभर जी को भारतीय जनता पार्टी ने इतना अपमानित करने के बाद भी आरक्षण नहीं दिया तो उत्तर प्रदेश में हम सरकार बनाएँगे और हम अपना आरक्षण स्वतः लड़ करके माननीय ओमप्रकाश राजभर से लेने का काम करेंगे।
अंतिम सवालों की तरफ चलेंगे। कई नेताओं के चुनाव लड़ने को लेकर के असमंजस की स्थिति है। असमंजस की स्थिति ये है कि जैसे हम मुख्तार अंसारी की बात करें, वो बड़ा चेहरा हैं, उनके भाई समाजवादी पार्टी में ऑफिशियल आ गए, लेकिन अभी भी वो मुख्तार अंसारी नहीं आए हैं और बहुजन समाज पार्टी ने साफ कर दिया कि वो उनको टिकट नहीं देगी। आप लोग क्या करेंगे? आप उनको छड़ी से लड़ाएंगे या साइकिल से लड़ाएंगे?
वो तो निर्दल लड़ जाएँगे। उत्तर प्रदेश के मऊ में पाँच बार से विधायक हो रहे हैं।
निर्दल क्यों लड़ाएंगे जब आप हैं? आप तो हमेशा कहते हैं कि साथ में, तो आप क्यों नहीं लड़ाते?
भाई हमारे पार्टी के तो सदस्य है नहीं। हमारे पार्टी ने महेंद्र राजभर को वहाँ चुनाव लड़ाया था 2017 में और मोदी जी प्रचार करने गए थे।
हम्म।
बत्तीस प्रत्याशी थे भारतीय जनता पार्टी के, तेईस ऐसे प्रत्याशी थे जो मुख्तार अंसारी के लिए वोट मांगे थे, भारतीय जनता पार्टी के नेता। मैं बता रहा हूं कि मैं आंखों देखी हाल बता रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी के जो टिकटार्थी थे, जो अपने आप को मुख्तार के सबसे बड़े दुश्मन समझते हैं अपने आप को, ये सब अपने बूथ पर दरी बिछा करके वोट मांग रहे थे कि मुख्तार को जिताओ, ये महेंद्र राजभर को हरा दो। तो ये ये भारतीय जनता पार्टी के लोगों के दिमाग में जो फितरत भरी है, दिखाने के लिए कुछ और है, करने के लिए कुछ और है।
क्यों ऐसा क्यों हुआ? मुख्तार के साथ करें।
ये सब खड़े रहते हैं, ये सब खड़े रहते हैं। वो तो निर्दल चुनाव लड़ जाएंगे तभी चुनाव जीत जाएंगे। हमारी पार्टी जब हमारे सीट उस खाते में, हमारे खाते में वो सीट आएगी तो हम विचार करेंगे कि किसको लड़ाएंगे किसको नहीं लड़ाएंगे, हमारी पार्टी का फैसला होगा।
कितनी सीटें आपको मिल रही हैं?
देखिए अभी हम लोग 403 सीटों पर हम चुनाव लड़ने जा रहे हैं। जब 403 सीट लड़ेंगे तभी सरकार बनाएंगे। 10 20 50 सीट के लिए थोड़ी ना हम लड़ रहे हैं। हम चार
बहुत बहुत डिप्लोमेटिक आंसर दे रहे हैं। एक चीज़ बता दीजिए कि जो प्रमुख नाम है, जो भाजपा से कुछ मंत्री आ रहे हैं, कौन कौन वो नाम हो सकते हैं?
देखिए बहुत ऐसे बड़े बड़े नाम हैं जो भारतीय जनता पार्टी कभी कल्पना नहीं कर सकती है कि वो भी हमारे साथ छोड़ देंगे। अभी आप देखते जाइए कि आगे का खेल क्या होता है। बहुत ऐसा आ, जिस तरीके से इन्होंने पिछड़ों के साथ धोखा किया है, दलितों के साथ धोखा किया है, अल्पसंख्यकों को टारगेट किया है। इनके दो फाइव स्टार हैं, इनके दो ब्रांड एम्बेसडर उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ने के लिए, एक मुख्तार अंसारी, एक अतीक अहमद, और तीसरे ब्रांड एम्बेसडर बनाए थे ये आजम खान साहब। क्यों? अपने रिश्तेदारों को, मतलब कि मुख्तार जेल में रहेंगे और इनके रिश्तेदार क्रिकेट के खेल में रहेंगे, उन पे कार्रवाई करने की हिम्मत नहीं जुटा रहे हैं, वहां बुलडोजर चलाने की हिम्मत नहीं जुटा रहे हैं। किसानों पर जिन्होंने गाड़ी चढ़ाई, एसआईटी ने यह बात मान गई कि लखीमपुर में टेनी का बेटा गाड़ी चढ़ा करके हत्या किया है किसानों की, पत्रकारों की हत्या किया है, लेकिन क्या अभी तक कार्रवाई हुई? क्या कोई कार्रवाई नहीं हुई। एसआईटी ने जांच भी बैठा दिया, रिपोर्ट भी दे दिया कि नहीं ये मंत्री मंत्री इस्तीफा दिया नहीं दिया। क्यों? क्योंकि वो पंडित जी हैं, वो भाजपा के साथ हैं। अगर वही कोई पिछड़ा दलित होता अब तक सूली पर चढ़ा दिया गया होता, फांसी पर चढ़ गया होता, वो सड़क पर दिखाई नहीं देता। क्योंकि ये सरकार जातिवादी सरकार है। छह दरोगा, छह डीएम समाजवादी पार्टी की सरकार में यादव हुआ करते थे, तो ये भारतीय जनता पार्टी खूब ड्रामा देती थी, बाजा बजाती थी कि ये जातिवादी हैं, जातिवादी हैं, कहते थे ना। बीस ठो डीएम उत्तर प्रदेश में ठाकुर हैं, वहाँ तो छह ठो थे तो जातिवादी थे, यहाँ बीस ठो डीएम है और तेईस ठो एसपी ठाकुर हैं। ये जातिवाद नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ बोलने वाले लोग उस जाति के नहीं। हमारे यहाँ आरोप लगाने के लिए यहाँ पिछड़े हैं, यहाँ आरोप लगा देंगे, लेकिन वहाँ सामान्य वर्ग के लोग आरोप नहीं लगा सकते हैं। तो सबसे बड़ा जातिवादी उत्तर प्रदेश में कोई पार्टी बन के आई तो वो योगी आदित्यनाथ की सरकार आई। उत्तर प्रदेश के सभी थानों पर देखेंगे तो एक जाति के दरोगा, एक जाति के सीओ, एक जाति के एसडीएम, एक जाति के एसपी, एक जाति के डीएम नजर आए। तो ये जातिवादी सरकार से जनता उब चुकी है। भ्रष्टाचार खत्म करने गए थे ना, दस दस हजार रुपया देने पर मुकदमा दर्ज हो रहा। कोई काम एसडीएम से अगर कोई जमीन की पैमाइश कराने जा रहे हैं तो आप बीस हजार दीजिए तो पैमाइश होगी। ले तहसीलदार लूट रहा है, सेक्रेटरी लूट रहा है, लेखपाल लूट रहा है, कानूनगोट लूट रहा है, मतलब ऊपर से लेके नीचे तक। यहाँ की खुलासा भी होगा कि गो, ना, गो, नोएडा में कि एक एसपी ने खुलासा किया कि 40 लाख रुपया दोगे तो तुम्हें हम जिला देंगे। कौन कहा? बाबा योगी आदित्यनाथ पैसा नहीं मांगते तो वहां जो है वो मांगता। ऊपर से एनेक्सी में बैठकर योगी आदित्यनाथ जी भ्रष्टाचार फैलाए और उसी भ्रष्टाचार की गंध उत्तर प्रदेश में पहुंचा और गरीब प्रताड़ित हुआ। गरीब को न्याय नहीं दे पाए, पिछड़ों को न्याय नहीं दे पाए, दलितों को न्याय नहीं दे पाए। तो जो अन्यायी सरकार है, जुल्मी सरकार है, तानाशाही सरकार, हिटलर शाही सरकार है, और उसके विदाई का समय आ गया है। बाबा जी के लिए हम लोगों ने टिकट बुक करा दिया है कि गोरखपुर का टिकट 10 मार्च को आप आया फ्लाइट से आपको वहां पहुंचा दिया जाएगा। मंदिर में जाइए, घंटा बजाइए, आराधना करिए।
अंतिम सवाल, अंतिम सवाल दयाशंकर सिंह पर फिर आते हैं क्योंकि आज बहुत चर्चाओं में हैं। दयाशंकर सिंह क्यों नाराज होंगे? वो तो खुद एक प्रदेश उपाध्यक्ष हैं, बड़े ओहदे पे हैं, पत्नी राज्य मंत्री हैं, नाराज क्यों होंगे? और क्या आप लोगों से बात हुई, एक बार फिर से खुल करके बता, क्योंकि बहुत डिप्लोमेटिक आंसर दे रहे हैं कि नाराज हैं, आ रहे हैं, लेकिन क्या बात हुई वास्तव में, क्या बात?
देखिए बातचीतें, देखिए क्या होता है कि माननीय दयाशंकर सिंह जी भाजपा के बेशक नेता, हमारे संबंध आज से नहीं है, आज हमको लगता है 10-12 साल से हमारे निजीगत व्यक्तिगत जैसे आपसे हमारा संबंध है वैसे ही उनसे संबंध है। अब हम आपसे संबंध अगर खराब कर देंगे तो आप भी हमारे पास नहीं आएंगे। रिश्ता खराब, रिश्ता कोई खराब कर, कोई करना चाहता है। राजनीतिक जो रिश्ते होते हैं, BJP के साथ हम क्यों जाएंगे बताइए हमको, एक बात बता दीजिए कि हम इस आधार पर चले जाएंगे। सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट लागू नहीं किया, जातिवार जनगणना नहीं कराया।
वो क्यों आएंगे, वो क्यों आएंगे?
हाँ, वो इस नाते आएंगे कि भारतीय जनता पार्टी उनको टिकट नहीं देगी। अगर नहीं टिकट, मान लो मंत्री हैं उनकी पत्नी जी, टिकट नहीं मिला, तब क्या करेंगे?
तो दोनों लोग आएंगे,
बाजा बजाएंगे, ढोलक बजाएंगे, सरमुनिया बजाएंगे, सरंगी बजाएंगे, सरंगी बजाएंगे, आ जाएंगे, दोनों लोग आ जाएंगे, आ जाएंगे।
दोनों लोग आएंगे, दोनों दोनों लोग आएंगे,
टाइम आएगा तो वो विचार करेंगे खुद, वो लोग फैसला करेंगे कहाँ उनको जाना है, क्या करना है, वो तय करेंगे, हम तय करेंगे। भाई मालिक वो लोग हैं अपने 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 व्यक्तिगत राजनीति के जीवन के।
ठीक है,
हाँ, धन्यवाद।
बात करने के लिए धन्यवाद। तो Omprakash Rajbhar की मुलाकात पर उनके बेटे ने जो सफाई दी है, काफ़ी डिप्लोमेटिक आंसर है, लेकिन उन्होंने एक दावा किया है कि भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े नेता उनके संपर्क में हैं और कई मंत्री भी संपर्क में हैं। फिलहाल वो उनका आगे का रास्ता क्या होगा, इस पर बातचीत जारी है और वो कब आते हैं ये देखने वाला विषय होगा। सहयोगी बाबूलाल के साथ Sushil Kumar, Daily Insider, Lucknow.
UP और देश दुनिया की तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए आज ही गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज ऐप Daily Insider.